हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ STOCK से रिलेटेड एंड सारे स्टॉक्स हम भी हम लोगों को यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होते हुए देखने को भी मिल सकते हैं। हालांकि आप सभी लोगों को पता है ऐसी चीज़ें तभी जनरेट होती है जब कोई तो बड़ी न्यूज़ हम लोग को देखने को मिलती है एंड वही न्यूज़ उसी से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे बात भी करने वाले। देखा जाए तो ऑलरेडी डिटेल में वीडियो हो चुका है, बट उसी को पकड़कर बाकी स्टॉक्स में भी हम लोग को अच्छी खासी हलचलें भी देखने को मिल सकती है। सो एग्जैक्टली कौन से स्टॉक्स है, उसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, बहुत सारे लोग यहाँ पे बोल रहे थे सर ऐसे भी वीडियोस बना दीजिए कि कौन से STOCK ऐसे जो कि आने वाले समय में यहाँ पे भाग भी सकते हैं, रिस्क, रिस्क तो ज़रूर रहेगी ऑब्वियसली। सो उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा आज के दिन अगर आप देखोगे तो दो वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। लेटेस्ट वीडियो भी यहाँ पे देख लेना, ज़बरदस्त एक वीडियो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। एक नए STOCK के बारे में भी मैंने यहाँ पे बताया, तो उसको भी देख सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड STOCK MARKET CLASSES इस चैनल पे आप लोगों ने देखा ही होगा, लगभग पचास हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने ये वीडियो को देख लिया है, बहुत लोगों को पसंद भी आया। सो लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कोई भी SHARE खरीदने के बाद वो गिरता क्यों है या फिर बेचने के बाद बढ़ता क्यों है, तो उसका सोल्यूशन आप लोगों को हो सके तो इस वीडियो में मिल सकता है, ज़रूर आप चेकआउट इसको कर सकते हो। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि अपॉर्चुनिटी बाजार में यहाँ पे क्रिएट होती रहती है एंड ये अपॉर्चुनिटी फिलहाल वैक्सीन से रिलेटेड हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। चलो फार्मा कंपनीज तो ठीक है, अभी हम लोग बात करने वाले हैं अदर देन फार्मा, ऐसे कौन सी कंपनीज है जिसको वैक्सीन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा यहाँ पे फायदा हो सकता है, उनके ऊपर आप लोग ज़रूर यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। अगर मैं कहना चाहूँगा ये चैनल मैंने कोई रिकमेंडेशन के लिए नहीं बनाया कि ये खरीद लो वो बेच लो, मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ। सो जितना हो सके आप लोग इसमें से मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकते हो। सो दोस्तों, वैक्सीन से रिलेटेड हम लोग जो फार्मा कंपनीज है, वापस कौन से कोर है, कोर कंपनीज है, उनके बारे में लास्ट में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले अगर कोई STOCK है तो दोस्तों फोकस में रहने वाला है वो है स्पाइस जेट। यस दोस्तों, स्पाइस जेट आप सभी लोगों को पता है बहुत ही टूटा हुआ STOCK, नीचे आने वाला STOCK, बट सिचुएशन बोलते हैं ना कभी-कभी फेवर में आ जाती है, उसी टाइप की चीज़ें अभी हम लोग को देखने को मिल रही है। सो भले वैक्सीन अगर हम लोग बात करें यहाँ पे आती है इंडिया में तो थोड़ी ना वो डाउनलोड करके आएगी या फिर उड़ के आएगी। सो उसको एक्चुअल में अगर उड़ के लाना ही है तो स्पाइस जेट जैसे कंपनी, एयरलाइन जैसे कंपनी का ही सहारा यहाँ पे लेना पड़ेगा। बट जैसे आप सभी लोगों को पता है कि जो भी वैक्सीन यहाँ पे वो लाएंगे उसका टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ेगा। जहाँ तक मेरी सोच है, जहाँ तक मेरा नॉलेज है, फाइज़र के लिए माइनस सेवेंटी परसेंट की बातें हो रही है। बाकी वैक्सीन की बात करें तो ठीक ठाक परसेंटेज यहाँ पे मतलब डे-, मतलब मेंटेन करने की बात है। सो स्पाइस जेट इसीलिए हम लोगों को भागते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है क्योंकि उसके पीछे ये ज़बरदस्त न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल चुकी है। कौन सी न्यूज़ तो आप सभी लोगों को भी यहाँ पे पता है कि वैक्सीन लाने के लिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हो स्पाइस जेट यहाँ पे वैक्सीन लाने के लिए यहाँ पे ट्रांसपोर्टिंग, ट्रांसपोर्टेशन के लिए उन्होंने सबसे आगे यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहा है कि हम लोग यहाँ पे वैक्सीन लेके आएंगे बाहरी दुनिया से इंडिया में, तो इसी के चलते ये सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो स्पाइस जेट के ऊपर आप लोग ज़रूर यहाँ पे नज़र रख सकते हो। हालांकि याद रखना दोस्तों कि ये सारी चीज़ें न्यूज़ बेस के ऊपर डिपेंड रहती है। फंडामेंटली अगर देखा जाए, मतलब कंपनी के रिजल्ट अगर हम लोग देखेंगे सो स्पाइस जेट बहुत ही ज़्यादा नुकसान में हम लोग को देखने को मिल रही है। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्पाइस जेट मतलब इतना प्रॉमिसिंग STOCK तो नहीं लगता है, बट ये न्यूज़ के चलते अभी फिलहाल बहुत ही ज़्यादा चर्चे में रहने वाला है, ये बात आप लोगों को ज़रूर पता होनी चाहिए। सो ज़रूर आप लोग स्पाइस जेट के ऊपर यहाँ पे नज़र रख सकते हो। एंड उसी के साथ साथ और एक कंपनी दोस्तों स्नोमैन लॉजिस्टिक, नाम में ही आप लोग देख सकते हैं स्नोमैन लॉजिस्टिक। सो इसी से रिलेटेड इन दोनों का यहाँ पे करार भी हुआ है, एमओयू भी हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसी के चलते ये STOCK में भी हम लोग को लगभग पाँच से छः परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी फ्राइडे के दिन। अगेन कहना चाहूँगा STOCK छोटा है, चलो ट्राई कर लेते हैं एंट्री में। आप लोगों को कोई निवेश की सलाह नहीं दे रहा हूँ, या आपके ऊपर स्टडी करने के लिए कि इन स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों ने नज़र रखनी, क्योंकि अभी के ये STOCK सबसे ज़्यादा हॉट स्टॉक्स में हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि मैं अगर आपको नीचे आप स्क्रॉल डाउन करके लेके जाऊँ, ये देखिए पाँच दिन में सडनली आप लोगों को ये जंप देखने को मिल रही है। ये इसी के कारण जंप है कि स्पाइस जेट के साथ इन्होंने यहाँ पे कारोबार किया है। STOCK देखा जाए तो बहुत ही छोटा STOCK है, मतलब मात्र 10 बिलियन का STOCK है। सो बहुत ही भयंकर रिस्की वाला STOCK है। एंड अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे तो आप देख सकते हैं कंपनी लगातार नीचे जाने वाली है, बट फिलहाल इस न्यूज़ के कारण हम लोगों को टेम्पररी स्केल के लिए ये बढ़ती हुई फिलहाल देखने को मिल रही है। सो सेम न्यूज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, उन्होंने स्नोमैन लॉजिस्टिक उन्होंने यहाँ पे स्पाइस जेट के साथ एमओयू यहाँ पे आ, किया है, उसी के कारण हम लोग को यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे फिलहाल जंप देखने को मिल रही है। सो इन स्टॉक्स के ऊपर आप लोग यहाँ पे नज़र रख सकते हो, क्योंकि अगर यहाँ पे वैक्सीन से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आ जाती है या फिर सरकार कोई भी कॉन्ट्रैक्ट देती है तो इन स्टॉक्स में हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे मतलब बढ़ोतरी देखने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें दूसरे STOCK के ऊपर जाने से पहले पहले हम लोग चेक कर लेते हैं इलेवेंथ दिसंबर देख लेना company all time high, all time नहीं फिफ्टी टू वीक हाई पे यहाँ पे जा चुकी थी सत्तर रुपये पे। सो ये क्यों गई उसके पीछे की वजह ऑलरेडी मैंने आपको बता दी है। सो अगर हम लोग यहाँ पे डिलीवरीज भी देख ले सो थर्टी एट परसेंट के आसपास डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल रही है। कंपनी अगर आप लोग डिटेल देखने जाओगे सो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, कंपनी फिलहाल माइनस में हम लोग को यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रही है, सितंबर की बात है। एंड अगर आप कॉर्पोरेट एक्शन भी देखोगे तो कोई डिविडेंड यहाँ पे मिलता नहीं है। उसी के साथ साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखोगे तो फोर्टी परसेंट का है। एंड कितना गिरवी है तो एक बार वो भी चेक कर लेते हैं। सो कोई भी SHARE फिलहाल तो यहाँ पे गिरवी नहीं है। सो इन कंपनीज के ऊपर आप लोग नज़र रख सकते हैं। एक बार हम लोग स्पाइस जेट को भी यहाँ पे देख लेते हैं। स्पाइस जेट को हम लोगों ने कवर नहीं किया, ठीक है, मैंने एंटर कर लिया है। सो स्पाइस जेट की कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिखाना चाहूँगा यहाँ पे। ये हमेशा यहाँ पे टेक्निकल एरर रहता है, यहाँ पे कुछ आपको एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे दिखेगा नहीं। सो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं मेजर पॉइंट जो रहेगा वो।
उसके लिए हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे इलेवेंथ दिसंबर का। सो 28 परसेंट की डिलीवरीज हम लोग को स्पाइस जेट में भी देखने को मिल रही है। सो इन दो स्टॉक्स के ऊपर सबसे पहले आप लोगों की नज़रें होनी चाहिए। अगेन कहना चाहूँगा ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। Then अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट कोई STOCK है तो दोस्तों इंडिगो के ऊपर भी फोकस रहना चाहिए। देखिए इंडिगो कॉम्पिटिटर है, उनको भी समझ में आता है कि जो स्पाइस जेट यहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने की कोशिश कर रही है वो वो लोग भी यहाँ पे कर सकते हैं। एंड एयरलाइंस की बात करें तो जेट एयरवेज भी ऑलमोस्ट क्लोज है, वापस रिज्यूम करने की बात हो रही है जनवरी से, बट तब तक लोग क्लोज है। एयर इंडिया भी आप देख सकते हो पूरे दबी दबी कंपनी है। एयर एशिया भी हम लोगों ने देख लिया था, कोई ज़्यादा बिजनेस है नहीं। सो अगर किंगफिशर भी आउट हो चुकी है, सो इसलिए इंटरग्लोब एविएशन एविएशन सेक्टर में बहुत ही ज़बरदस्त मोनोपोली भी क्रिएट करते हुए देखने को मिलता है। सो स्पाइस जेट ने जो चीज़ें की है वो इंडिगो भी यहाँ पे कर सकता है, तो इसके ऊपर भी आप लोग चाहो तो फोकस यहाँ पे रख सकते हो। अभी कोई भी ऐसी ऑफिशियल न्यूज़ तो नहीं आई है, बट अगर आप लोग दिमाग लगाना चाहते हो तो इस टाइप के ऐसे दिमाग लगा के कुछ तो यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश कर सकते हो। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें वैक्सीन आएगी तो वैक्सीन आके रखेंगे किधर, रेफ्रिजरेटर में तो बिल्कुल भी नहीं। सो दोस्तों उसके लिए रेफ्रिजरेटर ही लगेगा, बट वो इतने हायर लेवल का रहना चाहिए, मतलब माइनस डिग्रीज वाले, बहुत ही हायर लेवल के। मतलब अगर फाइज़र की अगर सबसे कोल्डेस्ट अगर, अगर आपको रखना है फाइज़र तो माइनस सेवेंटी डिग्री इतना कोल्ड स्टोरेज वाले मतलब आप लोगों को रेफ्रिजरेटर लगेगा। एंड उसके लिए ब्लू स्टार का नाम सबसे पहले सामने आया था। सो ब्लू स्टार के ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए, इतना मैं आपको कह सकता हूँ। ये कोई भी इन्वेस्टमेंट के लिए बातें नहीं है, एडवाइस नहीं है, ये मैं सबसे पहले आपको बता दूँ। सो ब्लू स्टार अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की STOCK है, वॉलेटिलिटी वाला STOCK है। आज आपको 700, 800 पे देखने को मिल रहा है, आते समय 500 पे भी देखने को मिल सकता है। सो ये न्यूज़ बेस वाले सारे STOCK है जिनकी मतलब बोलते हैं ना न्यूज़ आ जाएगी तो भाग सकते हैं, एंड भागेंगे मतलब आराम से 5-10% यहाँ पे भाग सकते हैं, इतनी ताकत है इनमें। सो इसीलिए इन सारे स्टॉक्स के ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। कुछ लोग रिस्क लेना पसंद करते हैं तो ज़रूर वो इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकते हैं, बट जैसे मैं कहता हूँ रिस्क लेना चाहोगे सो स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करना पड़ेगा, क्योंकि कभी भी बोलते हैं ना with in a second news आपके खिलाफ भी यहाँ पे जा सकती है। तो बहुत ही संभल के। एंड ब्लू स्टार की भी बात करें तो इनके भी बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स अवेलेबल है मार्केट में, जैसे कि वोल्टास भी है, राइट, हिताची भी है, जो कि स्टोल कोल्ड स्टोरेज से रिलेटेड काम करते हैं। सो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने इनके ऊपर मतलब बोलते हैं ना कड़ी नज़र रखनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बार वन टाइम काम कर लिया एंड हो गया करके। बाजार में रहना है तो अलर्टनेस मेंटेन करनी पड़ती है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे Covid vaccine storage to take a centre stage for a Blue Star. So सबसे ज़्यादा फोकस में यही देखने को मिल रहा है। 200 करोड़ के भी हम लोग को ऑर्डर्स की भी बातें यहाँ पे फिलहाल देखने को मिली थी, एंड जैन से लेकर मार्च तक वो भी हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो दोस्तों ब्लू स्टार की अगर हम लोग बात करें तो अगर आप चाहते हो कि कौन सी वैक्सीन यहाँ पे इंडिया में आ सकती है, तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अगर चेक करनी है तो आप लोगों ने देखना चाहिए कि ब्लू स्टार कौन से कितने डिग्री वाले स्टोरेज को यहाँ पे मैन्युफैक्चर करने की बात कर रहे हैं। अगर ब्लू स्टार्स को यहाँ पे माइनस सेवेंटी डिग्री वाले कोल्ड स्टोरेज की यहाँ पे बातें हो रही है, ऑर्डर मिल रही है सरकार से, तो समझ लेना फाइजर यहाँ पे अप्रूवल मिल सकता है फाइजर को, राइट ना? बिल्कुल ना, मैं वही तो बात बता रहा हूँ। एंड अगर माइनस सेवेंटी नहीं दूसरे कोई स्टोरेज की यहाँ पे बात हो रही है, सो डेफिनेटली वो अदर देन फाइजर यहाँ पे हो सकता है। सो इस तरीके के आप लोग दिमाग यहाँ पे लगा सकते हो। असली जादू तो आप ही लोगों को चलाना पड़ेगा। ये एग्जैक्टली किसी चार्ट पैटर्न के ऊपर, बैलेंस शीट के ऊपर ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलने वाली है। ये सारी चीज़ें वही कैच कर पाएगा जो सबसे ज़्यादा तेज़ यहाँ पे रह सकता है। सो ज़रूर इन्फॉर्मेशन निकालने की आप चाहो तो भी कोशिश कर सकते हो कि माइनस सेवेंटी डिग्री या फिर other than minus seventy degree कौन से ब्लू स्टार को यहाँ पे स्टोरेज से रिलेटेड ऑर्डर्स मिल रहे हैं, वो अभी आप लोगों ने यहाँ पे प्रॉपरली स्टडी करनी चाहिए। सो इस तरीके से भी काम करके आप लोग अच्छा खासा फोकस मेंटेन यहाँ पे कर सकते हो। एंड then दोस्तों एज यूजुअल ब्लू स्टार के बाद अगर हम लोग बात करें तो वैक्सीन, वैक्सीन की कंपटीशन आप सभी लोगों को पता है, तीन STOCK मतलब डॉक्टर रेड्डीज के ऊपर फोकस रखना है, एस्ट्राजेनेका के ऊपर फोकस रखना है एंड फाइजर। देखा जाए तो अभी के प्रेजेंट सिचुएशन में फाइजर बहुत ही आगे, पाँच कंट्रीज, आप लोगों ने सबसे पहला वीडियो भी देखा होगा, पाँच कंट्रीज से फाइजर को इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल भी मिल चुका है। सो डेफिनेटली अभी इनके कॉम्पिटिटर बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे, एस्ट्राजेन भी हो जाएगा एंड डॉक्टर रेड्डीज भी हो जाएगा। एंड इसीलिए अगर आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करके मैं अगर आप लोगों को न्यूज़ भी यहाँ पे दिखा दूँ तो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, डॉक्टर रेड्डीज एग्जैक्टली तो नहीं हम लोग कह सकते, स्पुतनिक फाइव वो जो वैक्सीन है उसी से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे न्यूज़ देखते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि एस्ट्राजेन एंड उसमें हम लोगों को अच्छा खासा कॉम्बिनेशन होते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो ज़रूर दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो ये तीन वैक्सीन की बातें हो रही है, एस्ट्राजेन है, डॉक्टर रेड्डीज है, फाइजर है, तो चलेगा तो इसमें से एक ही कोई, तो मतलब मैक्सिमम हम लोग यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं। एंड फिलहाल फाइजर सबसे ज़्यादा हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो ये जितनी भी बातें दोस्तों ये सारी if condition के ऊपर है, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा होगा, अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमारे खिलाफ जाएगा। तो यही कहना चाहूँगा जो लोग भी यहाँ पे रिस्क लेने की बात कर रहे हैं बहुत ही संभल कर काम कर लेना, स्टॉप लॉस मेंटेन रख लेना, वरना पूरा कैपिटल भी इरोड यहाँ पे हो सकता है। अगर आप लोग एक रिटेल इन्वेस्टर हो, नए नए मार्केट में हो, तो ऐसे स्टंट करने की मैं बिल्कुल भी आप लोगों को परमिशन नहीं दूंगा। परमिशन मतलब ऑब्वियसली पैसा आपका है, मैं बोलने के लिए बोल रहा हूँ, बट आप लोगों ने क्वालिटी स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना चाहिए, इतना ही मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ। बट बहुत सारे लोग कह रहे थे कि सर सैटरडे संडे ऐसे भी वीडियो बना दीजिए कि ऐसे बाजार में जो अपॉर्चुनिटीज़ वाले जो मूवमेंट होते हैं वो हम लोग ग्रैब कर पाएंगे। सो उसके लिए ये वीडियो बिल्कुल भी परफेक्ट, मतलब उस टाइप के जो लोग हैं उनके लिए परफेक्ट वाला वीडियो है, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि ये इत-, इतने तक ही लिमिटेड नहीं है, ये सारी चीज़ें और भी यहाँ पे स्ट्रेच हो सक-, हो सकती है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये वैक्सीन देने का काम यहाँ पे हो सकता है, तो कहाँ पे हॉस्पिटल्स में, तो अपोलो हॉस्पिटल आप सभी लोगों को पता है उन्होंने लगभग छः हज़ार अपने स्टाफ है उनको ट्रेनिंग देके रखी है। सो ऑब्वियसली अपोलो हॉस्पिटल के ऊपर भी आप लोग नज़र रख सकते हो। तो ये सारी कड़ियाँ आप लोगों ने जोड़ के देखनी चाहिए। अ-, जिस दिन यहाँ पे न्यूज़ आएगी कौन से वैक्सीन को परमिशन मिली है, कहाँ पे स्टोर होने के लिए कौन से स्टोरेज का इस्तेमाल होता है, राइट, उसी के साथ साथ कौन से हॉस्पिटल में यहाँ पे ये सारी चीज़ें अवेलेबल होने वाली है, उसी के साथ साथ, अ, जो चीज़ें यहाँ पे लानी जाने वाली है, क्या स्पाइस जेट के साथ क्या इंडिगो का भी नाम है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप जितना आप स्टडी करते हैं ना उस, उस, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। जैसे बोलते हैं ना क्लास में टीचर सारे पचास स्टूडेंट को सिखाते हैं, बट देखा जाए तो टॉप पे तो एक दो ही लोग आते हैं।
सो ये आपके ऊपर है कि आप कितने मैच्योरली स्टडी करते हो इस चीज़ के ऊपर या फिर सिर्फ ये सुन के छोड़ देते हो। सो जितना हो सके एटलीस्ट कोशिश कीजिए। देखिए पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं होती हर जगह पे, आप जितना ये ट्राई करोगे, मैं खुद अपने समय पे बहुत बार पेपर के ऊपर ट्राई करता था, मुझे पता है पेपर पे फाइट करना अलग बात है, एक्चुअल पैसा लगाना अलग बात है, बट स्टिल आप लोग अगर शुरुआत करोगे किधर से तो ना किधर से, तो आप लोगों में इंप्रूवमेंट तो ज़रूर होगी। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना इंप्रूवमेंट होगा। सो ये सारे स्टॉक्स मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि फिलहाल के न्यूज़ के हिसाब से बिल्कुल सही है एंड इनके ऊपर हम लोगों को ज़बरदस्त हलचलें भी होते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो इन स्टॉक्स के ऊपर जितना चाहो आप लोग ज़्यादा फोकस रख सकते हो, ट्विटर को फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट न्यूज़ आते हुए देखने को मिलती है। सो आप लोगों को कुछ अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होते हुए देखने को भी मिल सकती है। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले सेम बातें बोलना चाहूँगा, कोई भी STOCK मेरा रिकमेंडेशन नहीं कि जाके खरीद लो करके मंडे के दिन को, ये सिर्फ आपको सिखाने के लिए वीडियो यहाँ पे बनाया है। So that's it, thank you very much दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।